दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर ज्ञानेंद्र कुमार आप सभी का YouTube channel jadi buti gyan में तहे दिल से स्वागत करता हूं। आशा है आप सभी को ये वीडियो पसंद आएगा। तो आज हम फिर एक नायाब जड़ी बूटी जो बहुत ही उपयोगी है उस लेकर आए हैं, जो बच्चे बूढ़े जवान सभी के लिए बहुत ही उपयोगी है और साथ में पेट संबंधी समस्त प्रकार के रोगों में लाभकारी है। तो आशा है आप सभी इसका लाभ उठाएंगे। ये जड़ी बूटी लीवर संबंधी रोग, जिगर तिल्ली का बढ़ना, खून के रोग, खून की कमी और डाइजेशन संबंधी अन्य प्रकार की समस्याओं में बहुत लाभकारी है। ये जड़ी बूटी जिसको काकमाची या मकोय कहते हैं, ये आप सभी ने करीब करीब देखी होगी। तो आशा है आप सभी को ये वीडियो पसंद आएगा। तो चलो बात करते हैं इस नायाब जड़ी बूटी के बारे में।
ये जड़ी बूटी है दोस्तों काकमाची, जिसे मकोय भी कहते हैं, जो लगभग भारत के सभी छायायुक्त स्थानों में आठ हज़ार फीट की ऊंचाई तक पाई जाती है। इसका पौधा एक मीटर ऊंचा तक हो जाता है, जो झाड़ी की भांति घना होता है। यह वर्षा ऋतु में उत्पन्न होकर जाड़े के मौसम तक रहता है। इसके पत्र पान के पत्र की तरह लेकिन कटे फटे होते हैं। इसके फल लाल व काले दोनों तरह के रंग के होते हैं, यानी यह जड़ी बूटी दो रंग के फलों वाले दो अलग अलग पौधे होते हैं। गांव में इसके फलों को पपोटन मकोय के नाम से जानते हैं और बच्चे बड़े चाव से खाते हैं। पुष्प श्वेत रंग के छोटे होते हैं। इसके फल कच्चे जो कड़वे होते हैं वह हरे रंग के होते हैं, काली मिर्च के तरह गोल होते हैं, जो पकने पर लाल और काले हो जाते हैं। चलो तो बात करते हैं इससे होने वाले फायदों के बारे में। यह औषधि वात, पित्त व कफ तीनों दोषों का शमन करती है। इसके पत्र, शाख, फल, तना, जड़ आदि सभी भागों का औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता है। आप इस पौधे के स्वरस की दस से बीस ग्राम की मात्रा में अगर शुष्क चूर्ण लेते हैं तो दो से तीन ग्राम तक का प्रयोग कर सकते हैं। आप बाजार से भी इस जड़ी बूटी को खरीद कर ला सकते हैं। पचास साठ रुपए किलो में यह औषधि आपको आसानी से मिल जाएगी। यह जड़ी बूटी लीवर के रोग, तिल्ली का बढ़ना, खून की कमी, भूख का कम लगना, शरीर में सूजन आना, मल के साथ आंव का आना, रक्त के रोगों, अंडाशय की वृद्धि, हिचके आदि का आना, मूत्र रोग आदि बहुत से रोगों में बहुत लाभ पहुंचाती है। इसके बीजों का अगर चूर्ण प्रयोग करते हैं तो एक से तीन ग्राम की मात्रा में शहद के साथ चाट सकते हैं। इसके बीज राज्य क्षमा अर्थात टी बी ट्यूबरक्लोसिस में बहुत लाभ पहुंचाती है। तो आशा है आप सभी को इसका लाभ मिलेगा और आप इसका फायदा उठा पाएंगे।
दोस्तों, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए, जिससे अधिक से अधिक भाई इसका लाभ उठा सके और इस नायाब जड़ी बूटी से अपने पेट संबंधी, अपने लीवर संबंधी और बहुत सारे स्वास्थ्य संबंधी रोगों में लाभ उठा सके। तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय आयुर्वेद।